हारी हुई बाजी जीत पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं royal Kissan और मैं हूं आपका दोस्त शिवराज सिंह। साथियों, जैसा कि कुछ दिन पहले लाइव सेशन में मैंने खेत से ही लहसुन की ये स्थिति आपको दिखाई थी और आप किसानों से, जो लहसुन के एक्सपर्ट किसान, जो अनुभवी किसान हैं, उनसे कमेंट बॉक्स में मैंने राय जानी थी कि इसे अंतिम प्रयास किस प्रकार से इसे बचाया जाए, क्योंकि लहसुन का भाव इस वर्ष अच्छा देखने को मिल रहा है और आगे भी जो उम्मीद है अच्छे की लग रही है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस लहसुन में हमने कौन-कौन सी दवाइयों का स्प्रे किया है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। रॉयल किसान चैनल पर लहसुन संबंधित, कृषि संबंधित जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहती है, इसलिए रॉयल किसान चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो अवश्य करिए। किसान मित्रों, जान लेते हैं अब कौन कौन सी दवाइयों का हमने स्प्रे किया। तो इसमें फंगिसाइड के लिए अडामा का कस्टोडिया सौ एम एल और एक यहाँ पर ये गोल, ये भी फंगिसाइड के लिए इसमें डाला गया है। और इसमें हमने डाला है एन पी के जीरो जीरो बावन चौंतीस। उसके बाद माइक्रो न्यूट्रिशन के लिए एक बायो ट्वेंटी ओमेक्स का, जो कि इसमें सभी प्रकार के पोषक तत्व है, ये डाला है। और जब लहसुन को पिलाएंगे उस वक्त यहाँ पर ये केवल कंपनी का कॉम्बो किट इसमें डालेंगे, जिसमें केवल सल्फान है, इसमें तीन किलो, लिम्बोस दो किलो, जिंक तैंतीस परसेंट इसमें तीन किलो, हंगामा और केवल हुमिक 500 ग्राम, एक ओजस 500 ग्राम, एक मिरबेन गोल्ड जी ये दो किलो, यानी कि टोटल 16 किलो। तो ये केवल कॉम्बो किट है और इसमें 15 किलो यूरिया का इस्तेमाल करके इसे जब पिलाते वक्त इसका इस्तेमाल करेंगे। ये केवल कंपनी का कॉम्बो किट हमारे सब्सक्राइबर रॉयल किसान के बहुत ही प्रिय हरि सिंह जी अजड़ावदा वाले, वो जब pipliya mandi अपनी लहसुन बेचने आए थे तब साथ में लेकर आए थे। तो देख सकते हैं, इसका भी हम इस्तेमाल करके देखेंगे कि इसका रिजल्ट कारगर होता है या नहीं। बाकी किसान साथियों, आपके हिसाब से और क्या इसमें डालने की आवश्यकता थी। यह स्प्रे 13 जनवरी 2024 को किया जा रहा है। एक या दो दिन बाद फिर से इस लहसुन को पिलाएंगे और पिलाते वक्त केवल कंपनी का कॉम्बो किट और उसमें 15 किलो यूरिया मिक्स करके ऊपर से खेत में डाला जाएगा। उसके सात आठ दिन बाद एक क्या परिणाम आते हैं उसका वीडियो आप सबके लिए बिल्कुल सत्यता के साथ लेकर आऊँगा, जो कि रॉयल किसान चैनल पर और फेसबुक पेज पर दोनों पर अपलोड करूंगा सात आठ दिन बाद। बाकी आपके लिए कमेंट बॉक्स खुले हैं, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। किसान मित्रों, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा और फेसबुक पर देख रहे हैं तो रॉयल किसान फेसबुक पेज को फॉलो अवश्य करिएगा। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।